Hello friends, welcome to Rare Facts. मैं अमित कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube चैनल Rare Facts में। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि मैं अपने यूट्यूब चैनल में काफ़ी अच्छे अच्छे और इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को कवर करता हूं, तो उसी सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम बात करेंगे Shaolin Temple की, जो कि अपने आप में काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है। Shaolin Temple, वहाँ का रहना सहना, वहाँ का कार्य करने की प्रणाली, सब कुछ एक अलग ही है। जैसा कि सब जानते हैं, Shaolin Temple कुंगफू सिखाने के लिए काफ़ी फेमस है और जो कुंगफू है वो मार्शल आर्ट की ही एक कला है। तो आज हम इसी Shaolin Temple के बारे में सब कुछ जानेंगे कि Shaolin Temple क्या है, इसकी नींव किसने रखी और इसमें समय के साथ साथ क्या-क्या पड़ाव आए। तो आज हम Shaolin Temple के बारे में ही बात करेंगे, लेकिन इससे पहले फ्रेंड्स, अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो के नीचे चल रहे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और एक नीचे बेल आइकन दिख रहा होगा, वहाँ पर क्लिक कीजिए ताकि मेरे वीडियोस आपको नोटिफिकेशन के रूप में आपके मोबाइल पर मिलती रहे। और जैसा कि मैंने बताया, अपने यूट्यूब चैनल में मैं काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक्स को कवर करता हूँ, तो अगर आप कुछ नया जानना चाहते हो और इंटरेस्टिंग चीज़ें और फैक्ट्स के बारे में नॉलेज रखने की जिज्ञासा रखते हो तो मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर आपको इसी से रिलेटेड बहुत कुछ मिलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। जैसा कि मैंने बताया कि आज हम Shaolin Temple के बारे में बात करेंगे। वैसे तो Shaolin Temple बौद्ध धर्म की शिक्षा का केंद्र है। जैसा सबको पता है कि Shaolin temple China, Japan, Hong Kong, Thailand, यहाँ पर बौद्ध धर्म काफ़ी ज़्यादा फेमस है और बौद्ध धर्म को ज़्यादा माना जाता है। और उसी कड़ी में Shaolin Temple भी एक अहम भूमिका निभाता है और बौद्ध धर्म की शिक्षा का केंद्र है Shaolin Temple. जैसा कि सबको पता है, किसी भी धर्म, किसी भी देश, किसी भी अर्थव्यवस्था के लिए वहाँ के शिक्षा के केंद्र काफ़ी इम्पोर्टेंस रखते हैं और एक्चुअली जो शिक्षा के केंद्र होते हैं वहीं से देश को बिल्डअप किया जाता है। वहीं सा, हम संस्कृति को आगे हस्तांतरण, संस्कृति हस्तांतरण बोल सकते हैं और संस्कृति को आगे बढ़ाने का कार्य सबसे मेन जो होता है वो किसी भी देश के वहाँ के शिक्षा केंद्रों के माध्यम से सबसे अच्छे तरीके से होता है। तो वही शिक्षा का केंद्र है Shaolin Temple एक, लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर शारीरिक श्रम का इस्तेमाल करते हुए आत्मरक्षा के गुण भी सिखाए जाते हैं। वैसे तो बौद्ध धर्म 2000 साल से भी ज़्यादा पुराना है, पर शाओलिन मठ की शुरुआत चार सौ पचानवे ईस्वी से हुई। यूँ तो जैसे फिल्मों में हम देखते हैं कि Shaolin Temple वहाँ पर काफ़ी स्ट्रिक्ट रूल होते हैं और वहाँ पर काफ़ी अच्छे मार्शल आर्ट और कुंगफू के काफ़ी अच्छे फाइटर्स होते हैं। एक्चुअली फिल्मों में ही नहीं, एक्चुअल में भी वहाँ पर ये सब पाया जाता है, जहाँ बौद्ध भिक्षु मार्शल आर्ट के कुंगफू फॉर्म की ट्रेनिंग लेते हैं और हकीकत ये ही है कि वहाँ पर ये सब कुछ एक्चुअल में होता है। तो इन्हीं आलीशान मठों के बारे में आज हम पढ़ते हैं।
Shaolin मंदिर चीन में स्थित एक बौद्ध मठ है। इसे दुनिया भर के आधुनिक युद्ध कला के उद्गम स्थल के रूप में जाना जाता है। इसे यूनेस्को ने अपनी विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है। ये चीन के हेनान प्रांत के डेंगफेंग काउंटी में है। यहाँ से कुंगफू की ट्रेनिंग दी जाती है, जो मार्शल आर्ट का सबसे कठिन रूप माना जाता है। जैसा कि मैंने बताया था कि कुंगफू मार्शल आर्ट की ही एक कला है और ये मार्शल आर्ट की सबसे कठिन रूप में से एक माना जाता है। और Shaolin Temple, यहाँ पर मार्शल आर्ट सिखाई जाती है और कुंगफू मोस्टली इसे आत्मरक्षा के लिए ही सिखाया जाता है। अगर कोई बंदा चाहे तो वो इसको मिसयूज़ भी करते हैं, बहुत सारे मिसयूज़ भी होते हैं, लेकिन यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ इसे आत्मरक्षा के लिए ही ये सिखाया जाता है। और यहाँ पर बोला जाता है सीखने से पहले कि आप प्रतिज्ञा लीजिए कि इस कला का प्रयोग आप सिर्फ और सिर्फ आत्मरक्षा के लिए ही कर, करेंगे। बोधिधर्मन की Shaolin बोधिधर्मन की Shaolin शैली को पहला संस्थागत चीनी मार्शल आर्ट माना जाता है। युद्ध में Shaolin की भागीदारी का सबसे पुराना सबूत 728 ईस्वी संवत का वो स्तंभ है, जिसमें दो विशेष अवसरों 610 ईस्वी के आसपास डाकुओं से Shaolin मठ की रक्षा करना और बाद में 621 ईस्वी में हुलाओ युद्ध में वांग च्योंग की पराजय में उनकी भूमिका है। आखिरी समय में कुंगफू का व्यापक उपयोग चीन के आखिरी राजवंश की जड़ों को उखाड़ने में किया गया। चीनी विद्रोही ने मांग मांचू चिंग राजवंश के खिलाफ छापामार पद्धति की लड़ाई लड़ी। जैसे भारत में गोरिल्ला युद्ध प्रणाली है जो मराठे लड़ते थे और उसमें वो काफ़ी सक्षम भी थे। सेम कुंगफू में भी यहाँ संख्या से ज़्यादा और क्षमता पर विश्वास किया जाता है कि हम उनकी लड़ाई करने की शैली अपने आप में अलग है और वो छापामार पत्ती को अपनाते हैं। इसी वजह से छापामार लड़ाई में दक्ष होना, आम चीनी सैनिक के मुकाबले कहीं अधिक प्रशिक्षित होना, ये ही Shaolin Temple की और वहाँ के फाइटर्स की स्पेशलिटी थी। ये Shaolin मठ भारतीय बौद्ध संन्यासी बोधिधर्मन जो भारत में केरल राज्य से आए थे, वहाँ से उसने शुरू किए थे और जो बौद्ध धर्म का प्रचार करने के लिए यहाँ पहुँचे थे। भारत के केरल राज्य के में मार्शल आर्ट सबसे पुरानी विद्या है, तो भारत के केरल से ही ये मार्शल आर्ट की विद्या थी जो ये जन्मी थी। और यहाँ के जो बोधिधर्मन थे वो ही China गए थे और वहाँ पर बौद्ध धर्म के ये मठ की स्थापना Shaolin Temple की उन्होंने ही की थी। और कुंगफू एक मार्शल आर्ट का ही फॉर्म है और जितने भी फॉर्मेट है मार्शल आर्ट के, कुंगफू उसका एक पार्ट है जिसे बोधिधर्मन ने विकसित किया था। बोधिधर्मन यहाँ पर ध्यान लगाते थे, साथ ही कुंगफू की प्रैक्टिस भी करते थे। उनके शुरुआत में दो शिष्य हुए। इसी बीच उन्होंने यहाँ पर रहते हुए तीस साल हो चुके थे। जब बोधिधर्मन के बारे में वहाँ के स्थानीय सम्राट को पता चला तो बेहद प्रभावित हुए। उन्हीं के आदेश के बाद ये पहला Shaolin मठ यहाँ पर बनाया गया था।
बोधिधर्मन को स्थानीय चीनी लोग बाटुओ कहते थे, जिसका अर्थ होता है संत। कुंगफू की ट्रेनिंग में शारीरिक श्रेष्ठता बेहद ज़रूरी होती है। अनफिट लोग कुंगफू की प्रैक्टिस नहीं कर सकते। जैसे कि सबको पता है कुंगफू की प्रैक्टिस में शारीरिक श्रम काफ़ी इम्पोर्टेंस रखता है और सब कुछ शारीरिक श्रम पर ही डिपेंड करता है। तो जो सक्षम नहीं होते जो लोग, वो कुंगफू की प्रैक्टिस ही नहीं कर पाते। ये फॉर्म न सिर्फ आत्मरक्षा के लिए होता है, बल्कि कुंगफू सीखा व्यक्ति आराम से दर्जन लोगों पर भारी पड़ता है। इस मठ में विरोधियों ने कई बार उजाड़ा। यहाँ पर यहाँ से पर यहाँ से निकले शिष्यों ने यहाँ की विद्या को बचाए रखा और बोधिधर्मन की इस साधना का विनाश नहीं होन, होने दिया। आज भी शाओलिन मठ में कुंगफू की ट्रेनिंग दी जाती है, पर इसकी पहली शर्त होती है कि कुंगफू सीखने वाला व्यक्ति कभी इसका इस्तेमाल किसी भी तरह के हमले में नहीं करेगा। जो व्यक्ति किसी को नुकसान पहुंचाने वाली कार्रवाई में शामिल नहीं होगा। तो जो यहाँ की पहली शर्त होती है कि कुंगफू हम सीखने से पहले प्रतिज्ञा ली जाती है कि हम इस युद्ध कला का, इस कला का उपयोग सिर्फ और सिर्फ आत्मरक्षा में ही करेंगे। शाओलिन मठ से निकला, निकल कुंगफू के आला दर्जे के जानकार लोग हमेशा इसके पालन भी करते हैं। वो सिर्फ आत्मरक्षा गुणों में ही कुंगफू का उपयोग करते हैं। तो ये था आज के वीडियो और आज का टॉपिक। हमने Shaolin Temple के उद्गम के बारे में पता लगाया और थोड़ा बहुत इसके जो पड़ाव टाइम टू टाइम आए हैं वो पता लगाए। आई होप आपको पसंद आई होगी वीडियो और थोड़ा बहुत नया जानने को भी मिला होगा। लाइक Shaolin Temple एक इंडियन ने स्थापित किया था और इसका उद्गम केरल राज्य से हुआ है। इसी तरह की छोटी-छोटी बातें पता लगी होगी। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। Thank you for watching this video. और आपको अगर इसी तरह की और वीडियो चाहिए तो मेरे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। And very special thanks to Gyanpanthi, जहाँ से मैंने ये टॉपिक कवर किया है। Thank you for watching this video.